Paradiddle शायद हम सब ड्रमर्स का मोस्ट फेवरेट रूडिमेंट। ये रूडिमेंट बजाने में बड़ा मज़ा आता है, बट जानते हो प्रॉब्लम कहाँ आती है? एक स्पीड के बियॉन्ड paradiddle बजाने में हमें तकलीफ होती है, हम सबको, we have all been there. तो आज के लेसन में एक काम करते हैं, इसी चीज़ को सिंप्लीफाई करते हैं। Let's identify the right way, the right strokes to be used to play a paradiddle, ताकि आपको fast बजाने में कभी कोई दिक्कत ना हो और आप ज़्यादा क्रिएटिव हो पाएँ अपने paradiddle के साथ। ठीक है, तो चलो आज कुछ बढ़िया सीखते हैं, क्योंकि म्यूज़िक आसान है। जब कोई हमें पूछता है ना आपको paradiddle क्या है पता है, तो हम बोलते हैं हाँ, right left right right left right left left. हम सिर्फ उसकी स्टिकिंग बोलते हैं, but there is a lot more to a paradiddle. उसमें एक्सेंट्स इन्वॉल्व है, डायनामिक्स इन्वॉल्व है, and most importantly the right strokes. हमने तीन टाइप के strokes सीखे थे लास्ट लेसन में, इसकी लिंक यहाँ ऊपर है। Down stroke, tap stroke, up stroke. अगर आपने वो लेसन नहीं देखा तो तुरंत उसको देखो और फिर ये लेसन देखना, ताकि सारे कॉन्सेप्ट्स क्लियर हो पाए। तो चलो एक SIMPLE थ्री नोट पैटर्न से शुरुआत करते हैं और उसके बाद उसी को यूज़ करके paradiddle की तरफ बढ़ते हैं। तो look at this simple pattern, right left right left right left. ठीक है, अब इसमें हमने एक्सेंट्स ऐड की है यहाँ पे और यहाँ पर। इन एक्सेंट्स के हिसाब से हमें क्या strokes यूज़ करने पड़ेंगे वो हमने लास्ट वीडियो में सीखा है, but again just to brush up on the technique again, हम जहाँ पे भी एक्सेंट्स है वहाँ पे डाउन strokes प्ले करेंगे, जहाँ एक्सेंट्स नहीं है वहाँ पे हम या तो अप स्ट्रोक बजा सकते हैं या टैप स्ट्रोक बजा सकते हैं, but based on our study so far हमें पता है कि इस पर्टिकुलर स्टिकिंग के लिए हमें down up tap down up tap ये स्टिकिंग यूज़ करनी पड़ेगी। तो चलिए सुनते हैं ये स्टिकिंग कैसे साउंड करती है विद these strokes. ये strokes कुछ इस तरह के सुनाई देंगे, down up tap down up tap down up tap down up tap. इसी तरीके से कंटिन्यू करते रहो ताकि आपको strokes की आदत पड़ जाए, आपकी मसल मेमोरी डेवलप हो जाए। अब बढ़ते हैं paradiddle की तरफ। अब paradiddle एसेंशियली है क्या? ये जो स्टिकिंग आपको दिख रही है right left right left right left, इसमें सिर्फ मैं एक नोट ऐड कर दूं तो फिर ये तो paradiddle बन जाएगा। Something like this, right left right right left right left left. एक जगह मैंने राइट ऐड किया और दूसरी जगह लेफ्ट ऐड किया और दोनों नॉन एक्सेंटेड strokes हैं। अब देखो आपके सामने अचानक से paradiddle कंस्ट्रक्ट हो गया जिसमें एक्सेंट्स है हमारे फर्स्ट राइट और फर्स्ट लेफ्ट पे ऑन ईदर साइड। ठीक है, तो अब इसमें जो हमारे पहले के strokes थे down up tap down up tap, वो वहीं के वहीं बरकरार रहेंगे। जो नए strokes हमने ऐड किए हैं which are non accented strokes, उसको हम टैप स्ट्रोक से प्ले करेंगे। तो हमारा stroke play for this right left right right left right left left बन जाएगा down up tap tap down up tap tap.
ठीक है, इसको बहुत ही स्लोली हम Practice करते हैं। चलो, down up tap tap, down up tap tap, down up tap tap, down up tap tap. इसी चीज़ को थोड़ा FAST प्ले करेंगे while saying out the strokes out loud. Down up tap tap, down up tap tap, down up tap tap, down up tap tap. और paradiddle तैयार आपका। अब एक चीज़ नोटिस कीजिए आप, इसमें हमको एफर्ट कितना कम डालना है, हमें सिर्फ डाउन स्ट्रोक और अप स्ट्रोक पे फोकस करना है। जो दो टैप स्ट्रोक है वो आपको फिजिकली दो अलग-अलग strokes प्ले करने की ज़रूरत नहीं है, आप दो strokes रिबाउंड का इस्तेमाल करके भी बजा सकते हो। Something like this, playing the same thing in time, कुछ इस तरीके से साउंड करेगा वो। आपको रिबाउंड स्ट्रोक की आदत पड़ने में थोड़ा सा टाइम लगेगा, बट ट्रस्ट मी, जब आप हायर टेम्पोस पे जाते हो ना तो रिबाउंड स्ट्रोक इंपॉर्टेंट है, ताकि आपको कम strokes प्ले करने पड़े बट मैक्सिमम आउटपुट मिले। सो एसेंशियली हमें paradiddle बजाने की मोस्ट एफिशिएंट Stroke Play मालूम हो गई है। आप इस Stroke Play के हिसाब से बजाओगे, आपको कभी भी paradiddle को FAST बजाने में कोई दिक्कत नहीं होगी। एक एग्जाम्पल देखो, मेरे दिमाग में मैं सिर्फ डाउन स्ट्रोक और अप स्ट्रोक के बारे में सोच रहा हूँ, टैप स्ट्रोक क्योंकि मुझे रिबाउंड से मिल जा रहे हैं, तो मुझे बहुत कम सोचना पड़ रहा है कि मैं क्या बजा रहा हूँ। सिर्फ डाउन अप डाउन अप सोचो, बाकी paradiddle अपने आप आपके सामने क्रिएट हो जाएगा। FAST टेम्पो से बजाने का एक बहुत ही SIMPLE रूल है कि आपको जितना कम सोचना पड़े, the less you have to think the better it is for you. और इस टिकिंग के ज़रिए हम सिर्फ डाउन स्ट्रोक और अप स्ट्रोक पे फोकस करते हैं, टैप strokes हमें रिबाउंड से मिल जाते हैं और because of this reason हम बहुत आराम से FAST टेम्पो पे बजा पाएंगे। Now how to practice this. सबसे पहले मैं जैसे हमेशा कहता हूँ, इसको स्लोली Practice करो ताकि आपकी मसल मेमोरी डेवलप हो पाए। आप एक SIMPLE 60 BPM का टेम्पो लीजिए और down up tap tap, down up tap tap, इस strokes को ज़ोर से बोलते हुए paradiddle को Practice कीजिए। अगर आप strokes का ध्यान रखोगे, dynamics are automatically taken care of, क्योंकि आप डाउन बजाओगे आपको एक्सेंट मिलेगा, टैप स्ट्रोक या अप स्ट्रोक होगा, नॉन एक्सेंटेड स्ट्रोक मिलेगा बहुत naturally, so lesser to think, ठीक है। और इसी तरह रिपीट करते करते पाँच पाँच BPM बढ़ाइए and within a month आप अगर रोज़ Practice करोगे आपको 15 से 20 बीपीएम का इजाफा मिलेगा आपके प्लेइंग स्पीड में। तो आपने देखा, सिर्फ down stroke, tap stroke, up stroke, इन तीन SIMPLE strokes को यूज़ करके हमने अपने paradiddle को मोस्ट एफिशिएंट वे में प्ले करना सीखा। This is one of the most important lessons one can learn कि जो हमारा फेवरेट rudiment है उसको भी हम और एफिशिएंटली कैसे बजा सकते हैं using the three essential strokes of drumming. I repeat again, अगर आपने three essential strokes of drumming वाला वीडियो नहीं देखा है तो आप ऊपर डिस्क्रिप्शन में चेकआउट कर सकते हो। It's a very important lesson. Simple right? मैं हमेशा कहता हूँ म्यूज़िक आसान है, सब नज़रिए की बात है। अगर आप चाहते हैं कि मैं किसी पर्टिकुलर टॉपिक पे वीडियो बनाऊं ताकि मैं आपकी मदद कर पाऊँ, प्लीज़ मुझे कमेंट सेक्शन में बताइए। ऐसे ही हम दोस्त भी बन जाएंगे और मुझे बहुत मज़ा आता है आपके लिए वीडियोस बनाने में। तो आप जितना मुझे फीडबैक दोगे मैं उतना अच्छे से आपको केटर कर पाऊँगा, ठीक है। So until next time, I am Sreenath and this is the Rhythm Experience.